दोस्ते दोस्तों नया सदन तो बन गया चका चोन से भरपूर लेकिन पुराने सदन का क्या हुआ क्या पुरानी संसद को तोड़ दिया जाएगा नय संसद की आखिर जरूरत क्यों पड़ी नय और पुराने संसद में अंतर क्या है बनाने में कितना खर्च आया और इसे बनाया किसने कभी सोचा आपने ऐसे कई सवालों के जवाब यहां मिलेंगे चलिए नय सदन के साथ साथ आज याद करते हैं उस पुराने सदन को जो कई बड़ी घटनाओं की गवाह दी पहले बात करते हैं इस सवाल की जो उठाय जा रहा है कि क्या पुराने संसद को तोर दिया जाएगा देखे इसके कई विकल्प हैं किंद्री आवास एंग शेहरी विकास मंतरी हरदीप सिंग्पुरी ने रायसभा में एक वक्त में कहा था कि जब संसद की नई इमारत बनकर तयार हो जाएगी तो पुरानी इमारत ही मरम्मत करनी होगी और वेकल्पिक तोर पर इसका इस्तेमाल करना होगा हरदीपुरी ने ये बात कही थी सरकार के मताबिए पुराने संसद धोन को ढाया नहीं जायागा इसे संरक्षित रखा जाएगा क्योंकि ये देश की पुरा तात्विक संपत्ती है संसद से जुड़े कारक्रमों के आयोजन के लिए इस इमारत का इस्तेमाल किया जाएगा पुराने संसद धोन को बिटिश वास्तुकार सर एडविन लुटियंस और हरबर बेकर ने काउंसिल हाउस के रुप में इसे डिजाइन किया था इसे हम सब में पड़ा है इसे बनाने में 6 साल लगे थे तब इसे बनाने पर 83 लाख रुपए खर्च हुए थे वहीं आज नय भौन को बनाने में करीब 1200 करुण रुपए का खर्च आया है संसद धोन करीब 100 साल पुराना है केंच सरकार का कहना है कि मौझूदा संसद भौन में संसदों के बैठने के लिए परयाप्त जगैर नहीं थी मौझूदा वक्त में लोगसभा सीटों की संख्या 545 हम सब जानते हैं पुरानी लोगसभा में अधित्तम 552 वक्ती बैठ सकते हैं नय लोगसभा भौन में 888 सीटों की उक्षम्ता है और इसे मोर की थीम पर बनाये गया है पुरानी राहसभा में 2500 साथ के बैठनी की जग है वहीं नय राहसभा हॉल की इक्षम्ता को बढ़ा कर 384 किया गया है नई राहसभा की संख्या तमल के थीम पर बनी है लगातार बढ़ते दबाओं के कारण संसद भवन में काफी भीड हो गई थी Central Vista Project के तहट नए संसद भवन का निर्मार किया गया है इस प्रोजेक्ट का खाका गुजरात इस्थितिक आर्किटेक्चर फर्म ने तयार किया नएस भवन का निर्मार जो है एक देसी कंपनी ने किया देस के जाने माने टाटा ग्रुप की कंपनी टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड तो ये बाते हैं जो कहीं न कहीं सोचने को मजबूर करती है दरसल सेंटरा विस्टा राजपत के कریब दोनों तरफ के इलाके को कहते हैं इंडिया गेड के क करीब प्रिंसेस पार्क का इलाका भी शामिल है सेंट्रल विस्टा के तहट राश्च्पती भावन, संसद, नौर्थ ब्लॉक, साउध ब्लॉक, उपराश्च्पती का घर भी आता है पुराने संसद में सामने बड़ा स्पेस है और पूरी इमारत बोलाकार है जबकि नई इमारत त्रिभुजाकार है सुरक्षा के लिहास से बात करें तो करीब सौ साल पहले जब संसद बहुन का निर्मार हुआ था उस वक्त दिल्ली वुकंपी अक्षेतर टू में थी लेकिन अब ये चार में पहुँच गई है बदलते वक्त के साथ संसद बहुन में सीलन जैसी दिकते भी पैदा हुई है और आग लगने का खत्रा बढ़ा है समस्कार